हेलो दोस्तों दोस्तों कैसे हो आप सब? तो दोस्तों आज की जो वैकेंसी है ये Tata Group की तरफ से है, बहुत ही अच्छी वैकेंसी होने वाली है। वीडियो को अगर स्किप करके देखने वाले हैं तो कुछ भी फ़ायदा नहीं है। ऑलरेडी मैंने दोस्तों एक वीडियो कल पोस्ट की थी, आ, आप जो कोर्स से रिलेटेड, आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी मिल जाएगा। आप इजीली वहाँ जाके चेकआउट एक बार कर सकते हैं, क्योंकि देखिए ऐसी अपॉर्चुनिटी बार बार नहीं आती है। मैंने आपको पहले भी बताया था कि वो सारे कोर्सेज जो हैं वो बहुत ही अच्छे होने वाले हैं और इतने कम अमाउंट में कोर्सेज और प्लस आगे तक के लिए फ्यूचर वाइज भी बहुत अच्छे होने वाले हैं आपके लिए। तो दोस्तों ये जो वैकेंसी है ये Diploma, Btech और एनी ग्रेजुएट, मतलब आपने कोई भी ग्रेजुएट कर रखी है तब भी आप इसमें एलिजिबल है। बिल्कुल फ्रेशर्स के लिए वैकेंसी है, क्योंकि आपको पता ही है कि मेरा ज़्यादा मैक्सिमम जो प्रेफरेंस रहता है वो फ्रेशर्स के लिए रहता है। और इसमें क्या है कि दोस्तों इसमें कोई एग्जाम नहीं होना है, कोई फीस नहीं है। एक चीज़ और दोस्तों, बहुत सारे भाई कमेंट करते हैं या मेरे पे मेल भी करते हैं या फिर मैसेज करते हैं कि हमारा ये ये हुआ है, हमारा वो हुआ है, हमारी यहाँ वैकेंसी आई है और हमसे पैसों की डिमांड की जा रही है। दोस्तों कितनी बार मैं आपको बोलूँ कि आप किसी, अगर कोई आपसे पैसा माँगता है तो वो आपको कभी भी जॉब नहीं देने वाला है। पैसे के अगेंस्ट में जॉब कभी नहीं मिलने वाली, इसलिए कभी मत दीजिएगा, एक रुपया भी अमाउंट पे मत कीजिएगा आप किसी को जॉब के अगेंस्ट में। आप कोर्सेज वगैरह कर रहे हैं उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप कोर्स कर रहे हैं उसका सर्टिफिकेट मिलेगा वो आप वहाँ पेड कीजिए, बट अदरवाइज जॉब के अगेंस्ट में पैसा आपसे डिमांड करता है कभी मत दीजिएगा। इसमें सैल-, स्टार्टिंग सैलरी जो टाटा में होने वाली है वो 38,400, ये स्टार्टिंग सैलरी है दोस्तों, ये पैकेज स्टार्टिंग है। इसमें 2021 से लेके, मतलब जो अभी रिसेंटली पास आउट हुए हैं, और 2017, 16, 12 वाले भी इसमें पास आउट हैं। बहुत ही नई वैकेंसी है, बहुत ही अ-, ध्यान से देखिएगा तभी आपको जाके समझ में आ पाएगी। इसका डिस्क, इसका लिंक कहाँ मिलेगा, कैसे मिलेगा, कैसे नहीं, आप जाके तब एक बार देखेंगे तभी आपको समझ में आ पाएगा। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा और आपको हाईली रिकमेंडेड कर रहा हूँ, जो मैंने ऑलरेडी कल एक वीडियो डाली है जिसमें पोस्ट मैंने किए हैं, उसमें आप जाके एक बार ज़रूर सबमिट करें, एटलीस्ट अगर आपके अंदर है। क्योंकि देखिए आपको चार हज़ार, साढ़े चार हज़ार में कोर्स मिल रहा है, इतना अच्छा डिस्काउंट मिल रहा है उसमें। मैंने ऑलरेडी बोला था कि अगर आप उस मेरे प्रोमो कोड के थ्रू करते हैं तो आपको 15% का डिस्काउंट मिलेगा, इसलिए आप जल्दी से जल्दी उसमें अप्लाई कर दीजिए। और जिस जिसने अप्लाई कर दिया है एक बार मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। तो चलिए आइए शुरू करते हैं।
तो दोस्तों आपको नोटिफिकेशन बताने से पहले मैं आपको Relevel के बारे में बता देता हूँ। Relevel बाय अनअकैडमी दोस्तों ये जो है आपको 15 डेज में ड्रीम जॉब की गारंटी देता है। अगर आप इसमें सक्सेस हो जाते हैं, आप इसका टेस्ट क्लियर कर लेते हैं, तो 15 डेज में डायरेक्ट आप हायर हो जाएंगे। दोस्तों इसके लिए आप है क्या दोस्तों, इसमें 200 प्लस कंपनीज आ चुकी हैं और कंपनी छोटी मोटी नहीं है। CRED, one M G, urban company, one M G भी दोस्तों आपने देखा होगा कि ये टाटा से, टाटा की है। और दोस्तों ये पेटीएम और अलग अलग कंपनी ऑलरेडी आ चुकी है, 200 प्लस कंपनीज है, 1000 प्लस जॉब vacancies है। और दोस्तों इसमें जो है ऑलरेडी बहुत बंदे सेलेक्ट हो भी चुके हैं। और इसमें क्या है कि आपको नॉन टेक वालों के लिए 4 लाख का पैकेज है और टेक वालों के लिए 6 लाख रुपए का मिनिमम पैकेज है। और दोस्तों ये up to the 36 lakh rupees है और हो सकता है ये बढ़ भी जाए। और दोस्तों ऑलरेडी इसमें बहुत बंदे हो चुके हैं सेलेक्ट। आप देखेंगे ये, ये जो इनकी स्क्रीन पे भी आपको दिख रहा है ये शुभम कुमार दोस्तों ये और इसमें अलग अलग तरीके के आपको गिफ्ट भी मिलने वाले हैं। इसमें आईफोन, मैकबुक या एप्पल की वॉच या अलग अलग तरीके के आपको ऑफर मिलने वाले हैं। इसके लिए आपको करना क्या होगा दोस्तों, इसमें सबसे पहले आपको टेस्ट के लिए रजिस्टर करना होगा, इसके बाद आपको टेस्ट देना होगा और उसमें आपको क्वालिफाई करना होगा। आपको एक क्राइटेरिया है 700 मार्क्स का, उतने लाने होंगे और उतने लाने के बाद आप इजीली किसी भी एम्प्लॉयर से डायरेक्टली इंटरव्यू कर सकते हैं। और दोस्तों ये जो टेस्ट होगा वो थ्रू लैपटॉप या सिस्टम पे ही आप दे सकते हो और उसके बाद आपका डायरेक्टली ऑफर हो जाएगा। आप अनलिमिटेड कंपनी में अप्लाई कर सकते हैं, यहीं आपको इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप, आपको करना क्या है, यहाँ आप, आपको ऑप्शन दिख रहा होगा गेट हायर्ड का, तो आप इसके गेट हायर्ड पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको इसमें पूरा, और इसमें जो डिपार्टमेंट भी है दोस्तों टेक नॉन टेक के लिए, आप वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले बिजनेस डेवलपमेंट टेस्ट, इसमें नॉन टेक वाले आएंगे, और ये फ्रंट एंड डेवलपमेंट टेस्ट और ये back end development test, already business analytic test और डाटा एनालिटिक टेस्ट। अलग अलग आप देखेंगे कि 8 लाख सब में, और ये वैकेंसी भी आप देखेंगे किस, किसी में 500 प्लस है, किसी में 150 प्लस है। और सबसे बड़ी बात है दोस्तों, ये आपके लिए एक और चीज़ बता दूं कि ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसके लिए कोई भी आपको पैसा नहीं लगना है। आपको क्या करना है, किसी सेलेक्ट करके सिस्टम से आपको इसको देना है। आप इसको ट्रैक भी कर सकते हैं थ्रू ऐप से, Relevel ऐप के थ्रू। Relevel ऐप आपको प्ले स्टोर पे, आई स्टोर पे मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड करके उसको अपना स्टेटस को ट्रैक कर सकते हैं कि आपके कितने मार्क्स आए हैं, आपने जिस कंपनी में इंटरव्यू दिया है उसका क्या प्रोसीजर रहा है। ये आपसे कोई भी पैसों की डिमांड नहीं करेगा, ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, क्योंकि जैसे कि Relevel बाय अनअकैडमी ने ऑलरेडी आपको आ, बोला ही है कि हम फ्री जो भी कराते हैं वो फ्री ऑफ कॉस्ट ही कराते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। अगर आप इसमें Relevel के बारे में अगर आप नहीं जाने हैं तो आप इसको रजिस्टर करके एक बार इसके बारे में बहुत अच्छी तरह जान जाइए, शायद आप ही का बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो। तो चलिए आइए शुरू करते हैं।
तो दोस्तों यहाँ का जो आपको लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, बट खाली लिंक से आपको कुछ नहीं होने वाला है। इसलिए आपको क्या करना होगा, आपको राइट साइड में देखेंगे आप तो इसमें पार्टनर अलग-अलग आपको पॉइंट दिख रहे हैं, बट इसमें जैसे ही आप पार्टनर पे क्लिक करेंगे तो आपको कुछ और मेंशन होकर आ जाएगा, बट इसमें पार्टनर में कैरियर का ऑप्शन नहीं दिया हुआ है, इसलिए आपको ध्यान से देखना होगा कि ये टाटा कम्युनिकेशन के अंदर है। Tata Group बहुत बड़ा ग्रुप है दोस्तों, वर्ल्ड वाइड ग्लोबल आईडीज़ का बहुत बड़ा काम है, और अलग-अलग आप एक बार ज्वाइनिंग हो जाएंगे तो इंटरनली आप ट्रांसफ़र करा सकते हैं। तो दोस्तों आप देखेंगे जो सबसे नीचे वाला ऑप्शन है कंपनी वाला, इस पर आपको क्लिक करना होगा। सबसे नीचे इस पर कैरियर्स और दिख रहा होगा, कैरियर्स मेंशन हो रहा होगा, तो आपको उस पर क्लिक करना है। दोस्तों आपको जैसे ही अभी ये वाले पेज ओपन होकर आ जाएगा, इसमें सर्च जॉब्स में आपको जाना है। सर्च जॉब्स में आप देखेंगे कि बहुत सारी वैकेंसी पोस्टेड आउट हुई है, 3 या 4 या 5 तारीख को ही, मतलब अभी 1-2 दिन पहले ही मिली है।
तो आप ध्यान से देखिएगा कौन कौन में किस किस में एलिजिबल है। देखिए सबसे पहले अभी दो मिनट के लिए बात कर लेते हैं एक्सपीरियंस वालों के लिए। और already senior engineer system engineering, इसमें दो, दो एक साल का इन्होंने एक्सपीरियंस मांगा है। जैसे कि आपको दिख रहा होगा चार साल M B education engineer, M tech, M E, M tech या फिर आपने Btech भी कर रखी है तब भी आप इसमें एलिजिबल है। आप किसी भी ब्रांच से हो, डजेंट मैटर, किसी भी ब्रांच से हो, ये सिस्टम इंजीनियरिंग है, अलग अलग है। अब, अब आई जूनियर एग्जीक्यूटिव सर्विस इंजीनियरिंग, ये आज ही पोस्ट आउट हुई है, मतलब आज ही चार तारीख को ही पोस्ट आउट हुई है। दोस्तों आप देखेंगे इन्होंने साफ साफ लिख दिया ग्रेजुएट इन एनी डिसिप्लिन और zero to two year experience. देखिए इसमें काम क्या होता है, आपको क्या होता है, अलग जो टाटा का कम्युनिकेशन है उसमें आपको एग्जीक्यूटिव का वर्क दिया जाएगा। जो Any GraduateAny वाले हैं जिन्होंने बी बी ए कर रखी है या कुछ भी आपने बी ए तक भी कर रखी है, बस आपके पास ग्रेजुएशन होनी चाहिए तभी इसमें एलिजिबल है। टेंशन लेने वाली बात नहीं है, मेरे Diploma वाले भाइयों के लिए भी है और Btech वाले भाइयों के लिए भी है और बी ई वालों के लिए भी, सबके लिए है और हर एक ब्रांचेज इसमें एलिजिबल है। इसलिए आप ध्यान से देखिएगा तभी आपको कुछ समझ में आ पाएगा। देखिए अब ये आपने देख लिया होगा कि ऑलरेडी इसमें ग्रेजुएट इन एनी डिसिप्लिन जीरो से टू इयर्स तक का एक्सपीरियंस मांगा है, ये वैकेंसी होगी। प्लस और आगे भी वैकेंसी है। आ, आप आगे देखेंगे junior customer service executive, junior customer service executive, provision and configuration management, अलग अलग डिपार्टमेंट अलग अलग हो रहे हैं। इसमें भी इन्होंने दो जीरो से टू तक, तो मैं ये बोलना चाह रहा हूँ दोस्तों अलग अलग आप अलग अलग जरूर सबमिट कीजिए। ऐसा नहीं है कि खाली एक वैकेंसी पे आपने सबमिट कर दिया, ऐसा मत कीजिए। Customer service executive, provision and configuration management, इसमें भी दोस्तों, इसमें जो अगर आपका एक्सपीरियंस है, आपने Btech कर रखी है या फिर Diploma कर रखा है, तो इसमें BE equivalent experience four to eight years आपने इन्होंने मांगा है। ये एक्सपीरियंस वाले भाइयों के लिए, आपको फ्रेशर वाले के लिए भी बताइए। अब चलते हैं दोस्तों दूसरे पेज पे। जब आप देखेंगे ऑलरेडी इन्होंने तीन तारीख को भी कुछ पोस्ट आउट हुई है, चार तारीख को भी पोस्ट आउट हुई है, अलग अलग। अब ये देखेंगे engineer service engineering, service engineering में आप देखेंगे इन्होंने दो से चार साल तक का आपका कोई भी इंजीनियर एक्सपीरियंस, और वो किसी भी फील्ड में हो, मतलब इन्हें क्या है कि एक्सपीरियंस फ्रेशर बंदा इस वाली पर्टिकुलर जॉब के लिए नहीं चाहिए। अब मैं और दिखा देता हूँ फ्रेशर वालों के लिए जिसमें Diploma वाले बहुत ज़्यादा अच्छी तरह एलिजिबल है। कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव, इन्होंने बीई Btech Diploma, अब आपने देखा होगा बीई Btech Diploma, इन्होंने कोई एक्सपीरियंस नहीं लिखा, मतलब इसमें डायरेक्टली फ्रेशर एलिजिबल है। आप इसमें भी जरूर सबमिट करें। अब और मैं आपको दिखा देता हूँ junior service, junior customer service executive में भी आप देखेंगे तो इसमें भी आप जीरो से टू इयर्स तक का एक्सपीरियंस इन्होंने ग्रेजुएट इन एनी डिसिप्लिन में मांगा है। दोस्तों ऑलरेडी मैंने Diploma वालों के लिए भी बताया है, बट एक वैकेंसी मैं और बता रहा हूँ जिसको मैं हाईली रिकमेंडेड कर रहा हूँ, जूनियर टेक्निकल एसोसिएट। अब देखेंगे जूनियर टेक्निकल एसोसिएट में बीई और बीई Btech और Diploma एक्सपीरियंस, ये देखेंगे आप जीरो से दो साल तक का इन्होंने एक्सपीरियंस मांगा है। बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी है दोस्तों। इन्होंने लिखा है, साफ साफ लिख रखा है Btech और Diploma experience zero to two years, अगर आप फ्रेशर हैं तब भी आप इसमें एलिजिबल हैं।
आपको सबमिट कैसे करना होगा जिससे आपके जॉब लगने के चांसेस डबल हो जाए। आपको मैं एक वैकेंसी कोई भी फॉर्म फिलअप करके दिखा देता हूँ जिसमें आपका कोई क्वेरी ना हो। अब जैसे ही आप अप्लाई नाउ पे करेंगे, नीचे आपको एक स्टार्टिंग लिंक्डइन पे करें या अप्लाई नाउ पे, तो दोस्तों मेरा रिकमेंडेशन ये है कि आप डायरेक्ट इसी पे अप्लाई करें, लिंक्डइन के थ्रू आप मत जाइए। अगर आपके पास है वहाँ से भी आप कर दीजिए, अगर आपके आपके पास लिंक्डइन प्रोफाइल है आप वहाँ से भी अप्लाई कर दीजिए, बट अदरवाइज आप डायरेक्ट अप्लाई ज़रूर कीजिए। तो दोस्तों जैसे ही आप इस पे देखेंगे जूनियर टेक्निकल एसोसिएट अलग अलग वैकेंसी, जब आप इस पे साइन अप या साइन इन करेंगे, अगर आपने ऑलरेडी पहले साइन अप कर रखा है तो साइन इन करके आपके पास आपका जी नहीं तो दूसरी आईडी बना के आप इस पर साइन साइन अप कर लीजिएगा या फॉरगेट पासवर्ड करके कर लीजिएगा। सबसे पहले वाला है रिज्यूम। दोस्तों रिज्यूम जरूर अपलोड करें, रिज्यूम में क्वालिटी बहुत अच्छी रखें। ऑलरेडी मैं आपके रिज्यूम पे वर्क कर रहा हूँ। दोस्तों एक्चुअली क्या होता है कि देखिए मेरे जो ये चैनल है इस पर हर तरह के बंदे हैं, हर तरह इन द सेंस फ्रेशर भी है, एक्सपीरियंस भी है, कोई mechanical, civil, electrical, C S I T, हर एक ब्रांचेस केमिकल से है। अगर मैं इलेक्ट्रिकल का रिज्यूम लिया है तो केमिकल वालों को अच्छा नहीं लगेगा, या केमिकल वालों का लिया है तो सिविल वालों को अच्छा नहीं लगेगा, सिविल वाले का लिया है तो आईटी वालों को अच्छा नहीं लगेगा। तो मैं एक मैं पूरा पूरा वर्क डेली एक दो घंटा उन पर कर रहा हूँ। जल्दी से जल्दी आपके सामने एक या दो दिन में मैं वो वीडियो पोस्ट करूँगा, तो उसके लिए आपको थोड़ा सा वेट करना होगा and I try to make sure कि मैं जल्दी से जल्दी उसको पोस्ट करूँ। दूसरा है दोस्तों Cover Letter. Cover Letter आपको क्या मिलेगा, तो Cover Letter होता क्या है दोस्तों? Cover Letter होता है हमारे बारे में छोटी सी इन्फॉर्मेशन, मतलब छोटी सी, आज के टाइम में क्या होता है सीवी कोई नहीं पढ़ता है, आपका Cover Letter उसमें मतलब छोटी सी चीज़ों में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देना। तो आपको Cover Letter मेरे Telegram Channel पे मिल जाएगा। Telegram Channel का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, जहाँ भी ये वीडियो पोस्ट होगी तो उससे ऊपर आप देखेंगे covering letter for fresher and experience, वो सबके लिए है, अपने हिसाब से उसको मॉडिफाई कर लीजिएगा। थर्ड है एडिशनल डॉक्यूमेंट आपको रखने हैं तो रख ली, अटैच कर सकते हैं अगर आपके पास कोई सर्टिफिकेट वगैरह है। प्रोफाइल इन्फॉर्मेशन में दोस्तों, प्रोफाइल इन्फॉर्मेशन में आप पूरा का पूरा अपना, जैसे आप किस सिटी से बिलोंग करते हैं, प्रोफेशनल है या एक्सपीरियंस, अगर आप फ्रेशर हैं तो जीरो डाल दीजिएगा, प्रोफेशनल एक्सपीरियंस मंथ जीरो ही डालिएगा। तो अगर आप एक्सपीरियंस है तो आप अपना एक्सपीरियंस डाल सकते हैं। फॉर्मल एजुकेशन, जो भी आपकी एजुकेशन रही है फ्रॉम टॉप टू बॉटम, अगर आपने पहले Btech किया है, फिर Diploma किया है, या फिर आपने Btech के बाद ट्वेल्थ के बाद Btech किया है, तो फिर सबसे पहले आप Btech, फिर ट्वेल्थ, फिर टेंथ ऐसे, और Diploma वाले Diploma, ट्वेल्थ, टेंथ ऐसे करके आप डाल सकते हैं। प्रीवियस एम्प्लॉयमेंट, आपने कहीं पहले जॉब की है तो डाल दीजिएगा, अदरवाइज जॉब स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन। दोस्तों ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको मैं पूरा आपके साथ ही सबमिट करके दिखाऊंगा। Do you know anyone in Tata Communication, अगर आपको कोई जानने वाला है तो कर दीजिएगा, नहीं जानने वाला है तो नो कर दीजिएगा, नो नो कर दीजिएगा। इफ़ येस स्पेसिफाई ना नेम, अगर आपने तो इज़ रिक्वायर्ड तो ये ये नो कर दीजिएगा। तो आपका ये जो है, अगर आपको अगर आपका कोई जानने वाला है तो नाम लिख दीजिएगा, अदरवाइज एन ए कर दीजिएगा।
If what is the relation of the employee, तो नॉट एप्लीकेबल कर दीजिएगा इसको। Are you open for relocation, yes. ये याद रखिए, रिलोकेशन मतलब आपको एक सिटी से दूसरी सिटी में अगर जाना है तो आप रेडी है क्या, तो येस ही कीजिएगा। बाद में आप इंटरनली Tata Group से कहीं भी ट्रांसफ़र करा सकते हैं। देखिए अब मैंने आपको क्यों बोला था कि आपको ये देखो Tata Group कंपनी, आपको कोई भी जानने वाला है, are you currently working in, तो आप क्या होता है ग्रुप ट्रांसफ़र निकलता है, तो ईजी इंटरनल आप कहीं भी, जैसे टाटा पावर में जा सकते हैं, टाटा एयरलाइंस में जा सकते हैं, कहीं भी जा सकते हैं। वो आपकी खाली क्वालिफिकेशन मैच होनी चाहिए, तो आपको ईजिली सबसे पहले प्रायोरिटी दी जाती है। तो ये आप येस कर दीजिएगा, अगर आप हैं नहीं है तो नो कर दीजिएगा। If yes please enter a Tata group company name, तो इन्होंने सारा दे रखा है, Tata chemical, Tata consultancy, Tata globe, Tata motors, Tata power, Tata solar, Tata projects, Tata salt, ये ऐसे ऐसे आपको करके सब मिल जाएगा। अब आप पूरा का पूरा देख सकते हैं, are you currently working in contractual employ और rehired of Tata communication, no. तो दोस्तों are you previously worked in Tata communication either on permanent और कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस, तो नो ही कीजिएगा। करंट पोजीशन टाइटल क्या है आपका, जो भी है, ए, अगर एन ए कर दीजिएगा अगर आप एम्प्लॉय अभी फ्रेशर हैं तो एन ए मतलब एन ऑब्लिक ए, येस है तो कर दीजिएगा। Please provide a brief overview of your work experience in the relation of the role. तो दोस्तों ये आपको डालने की जरूरत नहीं क्योंकि स्टार मार्क नहीं है। डेट पे आज की डेट आपने डाल के साइन कर दीजिएगा। व्यू प्रोफाइल आपको अपनी प्रोफाइल दिख जाएगी और आपको उसके बाद सेव करके अप्लाई कर दीजिएगा। दोस्तों ऑलरेडी बहुत सारे भाइयों ने अप्लाई किया होगा, तो अपना अगर यहाँ आपको प्रोफाइल पहले से आपकी मैच हो रही है और एज इट इज़ है तो मेरे हिसाब से आप थोड़ा सा उसमें रीचेंज कर दीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो बिल्कुल लाइक ज़रूर कीजिएगा। और दोस्तों मैंने जो आपको कल कोर्सेज दिए हैं जिनका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वो आप ज़रूर उसको चेकआउट करें। बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है उनके लिए जो भी अभी ग्रैब करना चाह रहे हैं। तो दोस्तों एक और चीज़ मैं आपसे बोलना चाहूँगा, किसी भी जॉब के अगेंस्ट में आप पैसे की पैसा मत दीजिए। अगर आपसे कोई पैसे की डिमांड करता है तो आपको जॉब कभी नहीं देने वाला है। तो अपॉर्चुनिटी बहुत ही अच्छी है, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए फॉर डेली अपडेट के लिए। ओनली 25% बंदों ने सब्सक्राइब किया है दोस्तों, आपको अच्छा लगता ही है तो सब्सक्राइब करने में क्या ही जाता है। और दोस्तों अपने दोस्तों से शेयर ज़रूर कीजिएगा क्योंकि आपके साथ साथ किसी और का भी भला हो जाए। तो चलिए आइए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।